दो एपिसोड्स ने TVR that is television ratings के रिकॉर्ड्स तोड़ दिए थे, क्योंकि एक आम आदमी ने पांच करोड़ रुपए जीते थे। उन्होंने उसके बाद बहुत ज्यादा शराब पीना शुरू कर दिया, बातें तलाक तक चली गई। फिलहाल उनकी सैलरी एटीन थाउजेंड रुपीज है। नमस्कार। 2011 में कई सारी ऐसी चीजें हुई जो बाद में लोगों को याद रही, और उनमें से एक है kbc के वो एपिसोड जिसमें SushilKumar ने पांच करोड़ रुपए जीते थे। इनफैक्ट उन दो एपिसोड्स ने TVR that is television ratings के रिकॉर्ड्स तोड़ दिए थे। टीवीआर के रिकॉर्ड्स टूटेंगे भी क्यों नहीं, क्योंकि एक आम आदमी ने पांच करोड़ रुपए जीते थे। तो SushilKumar के करोड़पति बनने की कहानी तो सबको पता है, लेकिन उसके बाद क्या हुआ इसकी जानकारी बहुत ही कम लोगों को है। तो आज हम बात करेंगे SushilKumar के इसी राइज एंड फॉल के बारे में। नमस्कार, मैं प्रसाद आपका आज के इस वीडियो में स्वागत करता हूँ। इंडिया को फाइनेंशियली अवेयर बनाना हमारा मिशन है। हमारे इस मिशन से जुड़ने के लिए जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें। साथ ही इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि SushilKumar के जो मिस्टेक्स है वो बाकी लोगों को भी पता चले और अपनी जिंदगी में वो ये गलतियां ना करे जिससे काफी पैसा वेस्ट होने से उनका बच जाएगा। SushilKumar बिहार के मोतिहारी से बिलोंग करते हैं। पहले वो वहां पर कंप्यूटर ऑपरेटर का काम करते थे गवर्नमेंट स्कीम के तहत, लेकिन kbc में पांच करोड़ जीतने के बाद उन्हें आफ्टर टैक्स 3.6 करोड़ रुपए मिल गए। उस टाइम उनका ये सपना था कि उसके बाद वो दिल्ली जाकर कोचिंग करेंगे और बाद में आईएएस ऑफिसर बनेंगे,
अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, आई ए वाई एस बनो और देश को संभालो, लेकिन नहीं।
लेकिन उनका ये सपना सपना ही रह गया, क्योंकि kbc में पांच करोड़ रुपए जीतने के बाद वो काफी ज्यादा लाइमलाइट में आ गए। हर कोई उनकी बात करता था। हर एक गांव के इवेंट में आजू बाजू के जो भी सिटीज है, गांव है, वहां पर उन्हें चीफ गेस्ट के तौर पर बुलाया जाता था। साथ ही मोटिवेशनल स्पीच देने के लिए भी बुलाया जाता था।
कभी कभी लगता है कि अपन ही भगवान है।
तो महीने भर में बहुत सारे इवेंट्स वो अटेंड करते थे, जिसकी वजह से पढ़ाई के लिए उनको टाइम ही नहीं मिला। kbc में 3.6 करोड़ रुपए जीतने के बाद SushilKumar ने सेविंग के बारे में बिल्कुल नहीं सोचा। उन्होंने सोचा कि इस पैसों से क्या कुछ किया जा सकता है। सबसे पहले उन्होंने अपने लिए तीन मंजिला घर बनाया। उसके बाद उन्होंने अपने भाइयों को और अपने कुछ रिलेटिव्स को अपने बिजनेसेस बिल्ड करने में हेल्प की और उन्हें उसके लिए काफी सारा पैसा भी दिया। साथ ही कुछ फिलैंथ्रोपिक एक्टिविटीज के लिए भी वो कंट्रीब्यूट करने लगे। साथ ही उन्होंने दिल्ली में अपने एक दोस्त के साथ कैब का बिजनेस शुरू किया, जिसके चलते उनका दिल्ली में आना जाना बढ़ गया और उन्हें शराब की लत भी लग गई। उन्होंने उसके बाद बहुत ज्यादा शराब पीना शुरू कर दिया, बातें तलाक तक चली गई। उसके बाद वो मुंबई गए डायरेक्टर का सपना लेकर कि उन्हें एक डायरेक्टर बनना है, लेकिन वहां पर जाकर भी उनका ज्यादातर पैसा वेस्ट ही हुआ। जब तक उन्हें पता चले कि उन्होंने बहुत कुछ गलतियां की है, तब तक काफी देर हो चुकी थी। कई सारे अलग अलग बिजनेसेस में उनका पैसा डूब चुका था। कई सारा पैसा जो उन्होंने डोनेट किया था वो गलत लोगों को डोनेट किया था, जिसे फिलैंथ्रोपिक एक्टिविटीज के लिए यूज भी नहीं किया गया।
मेरा तो इतना लाइफ खराब हो गया है, इतना लाइफ खराब हो गया है मेरा।
जब तक SushilKumar को अपनी गलतियां पता चली तब तक काफी देर हो चुकी थी और उसके बाद उन्होंने ये सारी गलतियां सुधारने पर अपना फोकस बढ़ाया। उन्होंने शराब छोड़ दी, साथ ही जो भी गलत आदतें थी वो भी छोड़ दी और फोकस किया स्टडीज पर। जल्दी उन्होंने बिहार के टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट पास की और वो टीचर बन गए। फिलहाल उनकी सैलरी 18,000 रुपीज है और अब उनका मानना है कि मुझे उतना ही कमाना चाहिए जिससे मेरी जरूरतें पूरी हो जाए और बाकी समय में मैं पर्यावरण के लिए कुछ ना कुछ करते रहना चाहता हूँ। SushilKumar ने एग्जैक्टली क्या कुछ मिस्टेक्स की थी उसके बारे में बात करने से पहले एक और ऐसी स्टोरी मैं आपको सुनाता हूँ। स्टैटिस्टिक्स के हिसाब से जितने भी लोग लॉटरीज जीतते हैं उनमें से ज्यादातर लोग वापस अपनी जगह पर ही वापस आ जाते हैं, पूरा पैसा अपना खो देते हैं। तो ऐसा क्यों होता है उसके बारे में बात करेंगे। और ऐसी इंटरेस्टिंग स्टोरी है कॉर्नेलियस वैंडरबिल्ट की फैमिली की। कॉर्नेलियस वैंडरबिल्ट उस टाइम के सबसे रिचेस्ट पर्सन थे, उनकी बहुत ज्यादा नेटवर्थ थी और जब उनकी डेथ हुई तो उनकी फैमिली को आज के इक्विवेलेंट 2.1 बिलियन डॉलर यानी 15,000 करोड़ रुपए मिले। उन पैसों से उनकी फैमिली ने बड़े-बड़े घर बनाए जिसमें वो कभी नहीं रहे और अमीर लोगों को इंप्रेस करने के लिए और दिखाने के लिए कि हम कितने ज्यादा अमीर हैं, उसके लिए उन्होंने बड़े-बड़े मैंशंस खरीद लिए, बड़ी-बड़ी पार्टियां दी और फिर उनका पैसा कब चला गया उन्हें पता ही नहीं चला। अब उनके करंट जनरेशन के पास 5 करोड़ की भी नेटवर्थ नहीं है। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि उन्होंने सही तरीके से पैसों को मैनेज नहीं किया। वेल्थ के कुछ रूल्स होते हैं जिन्हें आपको फॉलो करना होता है। अगर आप उन रूल्स को फॉलो नहीं करते हैं तो आपकी स्थिति भी इस तरह की हो सकती है। तो वेल्थ के कुछ बेसिक्स रूल्स कहते हैं कि आपको सेविंग पहले करनी है और पैसा खर्च बाद में करना है। जनरली लोग, चाहे हम SushilKumar का एग्जाम्पल ले या फिर कॉर्नेलियस वैंडरबिल्ट के एग्जाम्पल ले, तो उनकी नेक्स्ट जनरेशन ने कभी भी पैसा सेविंग पे फोकस नहीं किया, उन्होंने पैसा स्पेंडिंग पे यानी खर्च करने पर फोकस किया। अगर आप पैसा खर्च करने के बाद बाद में उसे सेव करने की प्लान करोगे तो वैसा नहीं हो पाएगा। तो पैसा पहले सेव करो, बाद में उसे खर्च करो। वेल्थ का दूसरा इंपॉर्टेंट रूल यह है कि जो भी आप कमा रहे हो 10% आपको लगातार उसे सेव करते चलना है और उसे सही जगह पर इन्वेस्ट भी करते रहना है। यानी जो भी आप पैसा कमा रहे हो उससे 10 टू 15% सेव करो, उसे इन्वेस्ट करो, उन पैसों से जो भी रिटर्न आ रहा है उन पैसों को भी अगेन इन्वेस्ट करो। तो इन्वेस्टिंग की ये प्रोसेस आपको कंटिन्यूअसली करनी है। लेकिन इन्वेस्टमेंट कहाँ करनी है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, आप कहीं पर भी इन्वेस्ट नहीं कर सकते। हम देखते हैं कि कई सारी पॉन्जी स्कीम्स चलती रहती हैं जो डबल रिटर्न का वादा करती है, 25 दिन में पैसा डबल, 30 दिन में पैसा डबल, एक साल में पैसा डबल, और फिर वहां पर लोगों का पैसा डूब जाता है। और ये हमारे आजू बाजू में हम लगातार देखते रहते हैं। तो आप कहीं पर भी पैसा इन्वेस्ट नहीं कर सकते। उसके लिए आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए इन्वेस्टमेंट की और personal finance की। आज के इस वीडियो के प्रायोजक है फाइव पैसा, जो कि इंडिया के one of the top brokerage firms हैं और जिनसे पिछले 5 सालों में 12 लाख से ज्यादा कस्टमर्स जुड़ चुके हैं और 70 लाख से ज्यादा लोग उनका ऐप यूज कर रहे हैं। साथ ही कंपनी ने एक नया ऑफर भी लाया है जिसमें आपको अपने ट्रेडिंग अकाउंट में 250 रुपए मिलेंगे, जिससे आप अपने इन्वेस्टमेंट जर्नी को शुरू कर सकते हो। और उसके लिए आपको ऑफर 250 कूपन कोड यूज करना है। यहाँ आप सिर्फ 5 मिनट में अपना डीमैट अकाउंट खोल सकते हो। आपको अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर वेरीफाई करना है, उसके बाद PAN card, date of birth, bank detail जैसी चीजें फिल करनी है और अकाउंट ओपनिंग फॉर्म में ई साइन करनी है। फाइव पैसा के ऐप के साथ आप इक्विटी, commodities, currency, F N O, इन सब जगह पर एक ही प्लेटफॉर्म से ट्रेड कर सकते हो। और यहाँ आपको रेगुलर मार्केट रिसर्च भी फ्री में प्रोवाइड किया जाता है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके 5 पैसा प्लेटफॉर्म जरूर चेकआउट कीजिए। अगर हम उन्हीं लोगों की बात करते हैं जिनके पास बहुत सारा अचानक से पैसा आता है, तो उन्हें रिटायरमेंट की प्लानिंग भी तभी से शुरू करनी चाहिए और लॉन्ग टर्म के लिए वो गवर्नमेंट बॉन्ड जैसे सेफ ऑप्शन को चुन सकते हैं जो कि रिटायरमेंट में उनके काम आएंगे। और साथ ही उनको बाकी रिस्क फैक्टर्स को भी समझना पड़ेगा और अलग-अलग एसेट क्लासेस पर भी फोकस करना पड़ेगा। उन्हें इक्विटी एसेट क्लास को समझना पड़ेगा, उसमें भी देखना पड़ेगा कि क्या वो डायरेक्टली स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्या वो म्यूचुअल फंड के जरिए इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्या वो डायरेक्टली स्टार्टअप में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और अलग-अलग जगह के अलग-अलग रिस्क फैक्टर्स होते हैं। तो अलग-अलग इन्वेस्टमेंट फॉर्मेट्स को आपको समझना चाहिए और उसके अनुसार आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, जिसके लिए जरूरत है फाइनेंशियल अवेयरनेस की। अगर आप गलती से अपनी पूरी सेविंग बिटकॉइन जैसे एसेट क्लास में इन्वेस्ट करते हो तो वो बहुत ज्यादा रिस्की हो जाएगा। आप क्रिप्टो करेंसी जैसे एसेट क्लासेस में बहुत ज्यादा पैसा इन्वेस्ट नहीं कर सकते। आपको अपना रिस्क फैक्टर और बाकी चीजें समझनी पड़ेगी और उसी हिसाब से एसेट एलोकेशन करना होगा। और हमारी Convey प्लेटफॉर्म के जरिए हमारा मिशन भी यही है कि इंडिया के ज्यादा से ज्यादा लोगों को फाइनेंशियली अवेयर किया जाए। और इस चैनल पर आने वाले वीडियोस में हम आपको सिखाने वाले हैं stock market, mutual fund, bond market और बाकी कई सारे एसेट क्लासेस के बारे में, उनके रिस्क फैक्टर के बारे में, कितने रिस्की है वो और किस तरह से उनको एनालाइज किया जाता है ताकि आप उस एसेट क्लास में बेस्ट इन्वेस्टमेंट को पिक कर पाओ। और ज्यादातर लोग जो इसी तरह की लॉटरी जीतते हैं वो ये सारी गलतियां करते हैं, वो इन रूल्स को बिल्कुल भी फॉलो नहीं करते हैं क्योंकि उनके पास फाइनेंशियल अवेयरनेस नहीं होता है। मुझे याद है कि पाँच छह साल पहले मेरी सिस्टर के कॉलेज में एक पियून थे जिनको लॉटरी लगी थी। उसके लॉटरी लगने के बाद उनके पास काफी सारा पैसा आ गया और उन्होंने अपनी जॉब छोड़ दी। लेकिन कुछ साल बाद वो अगेन उस कॉलेज में वापस आए पियून बनकर, और तब तक वो अपना सारा पैसा खर्च कर चुके थे और उनके पास कुछ भी नहीं बचा था। और एक अनाउंसमेंट है, हम कुछ व्हाट्सएप ग्रुप शुरू कर रहे हैं जिसमें हम आपके साथ शेयर करेंगे बहुत ही प्रीमियम कंटेंट, साथ ही कई सारा कंटेंट जो मुझे पसंद आया है और जिससे मैं काफी प्रभावित हुआ हूँ वो भी मैं आपके साथ यहाँ पर डायरेक्टली शेयर करूंगा। ये एक वन वे ग्रुप रहेगा जहां पर सिर्फ हमारी तरफ से ही आपको मैसेजेस और कंटेंट मिलता रहेगा। इस ग्रुप में आप मैसेज नहीं कर पाएंगे। और एक और चीज, यहाँ पर मैं कोई भी बाय और सेल टिप्स नहीं देने वाला। सो अगर आप इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड नॉलेज चाहते हो, साथ ही इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड जो भी नई चीजें चल रही है उससे अपडेट रहना चाहते हो, तो ये व्हाट्सएप ग्रुप जरूर ज्वाइन कीजिए। इस ग्रुप की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो उन वेल्थ मैनेजमेंट से रिलेटेड सारी गलती आप ना करें और इन्वेस्टमेंट पर बहुत ज्यादा फोकस करें, और इस चैनल पर हम आपको वो सारी चीजें बताएंगे। जरूर इस वीडियो को सारे व्हाट्सएप ग्रुप्स पर शेयर कीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को इन चीजों के बारे में पता चले और वो इस तरह की गलतियां ना करें। और उन्हें भी Convey को सब्सक्राइब करने जरूर बोले और उनके साथ हमारे बाकी वीडियोस भी शेयर करें ताकि उन्हें भी बाकी एसेट क्लासेस के बारे में, उनके रिस्क फैक्टर के बारे में और ओवरऑल फाइनेंशियल अवेयरनेस के बारे में अच्छी खासी आइडिया आए। तो आज यही रुकते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।